बात करने वाले हैं how to control your emotion in during trading. पहले तो हम ये समझेंगे कि जो इमोशन होता है वो क्या है। इमोशन में हमें होता है कि लॉस होने का डर रहता है, और कुछ तो है नहीं trading के अंदर जो हमें इमोशन हावी हो जाता है हमारे ऊपर। क्यों? क्योंकि हमारा नुकसान हो जाएगा। सिर्फ एक रीज़न ही है और कोई नहीं है लोगों को, जो इमोशन को वजह से लोग नुकसान कर देते हैं, डर क्रिएट हो जाता है। तो इमोशन आता क्यों है, कुछ बेसिक चीज़ जानते हैं। जब हम अपनी trading कर रहे होते हैं, जो इमोशन आता है उसमें होता क्या है कि हम कहीं ना कहीं से हो सकता है जो हमारा कैपिटल है, या तो लोन ले रखे हमने उस कैपिटल को लोन से लिया है, या हमें उस कैपिटल के बेस पे अपनी बेसिक रिक्वायरमेंट्स पूरी करनी है, या तो वो हो सकता है, या तो ये हो सकता है कि हमने बिना रिसर्च के कोई ऐसी स्ट्रेटजी हमारे पास नहीं थी, बस हमने एक अंदाजे स्टॉक लिया, या तो ऊपर जाएगा निकल जाएगा नीचे जाएगा तो फिर तो नुकसान होना है, या तो ये हो सकता है विदाउट रिसर्च हमने कोई स्टॉक पिक कर लिया है, ठीक है। और उसके बाद और हमारी जो बेसिक नीड्स, लाइक हमारे पास जो कैपिटल, हमने अब ये सोच लिया कि हमें इसी कैपिटल से हम अपने घर को चलाना है, घर के बेसिक रिक्वायरमेंट को, ब्रेड एंड बटर को फुलफिल करना है, कुछ यही तीन चार चीज़ें होती हैं। तो अगर हम ये सोच लें कि हमें अपने इमोशन के दौरान हमें कैसा, तो हमारे जो कैपिटल हो उसके ऊपर कोई बर्डन ना हो, पहली चीज़ तो। अगर कैपिटल के ऊपर बर्डन नहीं होगा तो आपके ऊपर फोर्स नहीं होगा कि आपको पैसे कमाने कमाने, जब तक आपको बेस्ट ट्रेड नहीं मिलेगा आप तब तक एंट्री नहीं लोगे, और आप बेस्ट ट्रेड तभी लोगे जब आपको उसका एंट्री और एग्जिट पता हो जाए। तो उसको पता करने के लिए आपको करना क्या होगा, आपको करना होगा, आपको अपनी trading स्किल के ऊपर काम करना होगा, टाइम देना होगा दो से तीन घंटे अपने आप को। यहाँ पे आप अपने यूट्यूब में बहुत से ऐसे कोर्सेज हैं, बहुत से अच्छे यूट्यूबर्स हैं जो आपको सिखा सकते हैं, आप मेरे भी वीडियो देख सकते हो, तो आप बेसिक यूट्यूब से सीख सकते हो। अब आपको वो सब करने के लिए क्या चाहिए, आपको प्राइस एक्शन सीखना पड़ेगा, एडवांस प्राइस एक्शन सीखना पड़ेगा, स्ट्रेटजी सीखनी पड़ेगी, ब्रेकआउट सीखने पड़ेंगे। आप जब इन कुछ बेसिक चीज़ों को सीखोगे, टाइमिंग आप चीज़ें समझना शुरू करोगे। और उसी के साथ अगर आपको पैसा खोने का डर है, बार बार हमें खोने का डर है, और इमोशन ऐसा नहीं कभी ख़त्म नहीं हो किसी के साथ, चाहे मैं हूँ या आप हो या कोई कितना भी बड़ा ट्रेडर क्यों ना हो जाए, इमोशन होता है, बट हाँ एक लेवल होना चाहिए। इमोशन का इतना भी डर ना हो जाना चाहिए कोई स्टॉक चार रुपये गिर गया तब तो लगा सब कुछ खत्म हो गया, मार्केट बेचो निकलो। और ऐसे बहुत से लोगों को मैं जानता हूँ जो मेरे अपने सर्कल में है, जिन्होंने दस परसेंट पंद्रह परसेंट स्टॉक गिरने के बाद स्टॉक बेच के निकल गए और वहाँ से दोबारा स्टॉक तीस तीस परसेंट स्टैंड हो गए, और विद इन पंद्रह से बीस दिन में ऐसा हुआ। बट अगर आप लॉसेस से डरोगे तो नहीं होगा। बट हाँ, कैलकुलेटेड लॉसेस लो, आप पहले से रिसर्च कर लो, अपना स्टॉप लॉस डिसाइड करो कि हाँ जी अगर आपका आज दो सौ रुपये का आप स्टॉक बाय करो तो आपका एक सौ अट्ठानवे रुपये आपका स्टॉप लॉस होगा और दो सौ चार रुपये आपका प्रॉफिट होगा। तो आपको पता है कि अगर आपने हज़ार शेयर बाय करो तो आपको दो हज़ार का लॉस है, आप पहले स्टॉप लॉस करके रखो, टेंशन ही नहीं है। बट अगर आप स्टॉप लॉस नहीं है, कोई रिसर्च नहीं है, कोई स्ट्रेटजी नहीं है, तो तो आठ रुपये दस रुपये बीस रुपये भी गिर जाएगा। तो हमें डर रहता है जितना जब तक हमें दिखेगा नहीं डरना, जब तक हमें अपना लॉस का पता नहीं हो कितना लंबा है, तब तो हमारे अंदर इमोशन होंगे। अगर आपको पहले से ये बात पता है कि हमें स्टॉप लॉस लगाना है और दो रुपये का स्टॉप लॉस है, तो आपको डर नहीं लगेगा, क्योंकि पता है दो हज़ार जाएगा, कल फिर दूसरे स्टॉक में कमा लेंगे। तो देखो नुकसान होगा, अपने इमोशंस को कंट्रोल करो, कैलकुलेशन पे क्या ध्यान रखो, क्योंकि कितने भी अच्छा आपको ट्रेडर बनना है ना, तो आपको कुछ बेसिक चीज़ें ही हैं और कोई ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है। आपका discipline discipline discipline, stop loss, risk management, money management और स्टॉप लॉस, बस यही चार चीज़ें। बार बार इन चीज़ के बाहर कोई बात करना चाहता है, बट गेमलिंग की तरह मत करो trading को, प्रॉपर रिसर्च करो। जिस भी स्टॉक के अंदर आप एंट्री लेने वाले उसके एक दिन पहले आप उस पर रिसर्च करो, उसमें देखो कल कहीं कोई न्यूज़ तो नहीं है, कोई ग्लोबल न्यूज़ तो नहीं है, जिस कंपनी के स्टॉक पे आप इन्वेस्ट करने वाले हो उसका बिजनेस किन किन देशों पे है, उसका इंडेक्स कैसा है। अगर आप कल मॉर्निंग में सुबह ट्रेड करने वाले तो कोई उसमें निगेटिव न्यूज़ तो नहीं है, या कोई डिविडेंड नहीं दे रही कंपनी कि आप सुबह, तो इन सारी चीज़ों को समझो आप, तब जाके आप अपने इमोशन को कंट्रोल कर पाओगे। और उसके बाद आपका जो बेसिक नीड और ब्रेड एंड बटर फुलफिल करना है, आप डे वन से stock market की इनकम के ऊपर डिपेंड मत हो। आप अपने एक साइड इनकम, जॉब, बिजनेस जो भी आप कर रहे हो उसके साथ में trading करो। फुल टाइम ट्रेडर बनने में एक टाइम लगता है और डे वन से बर्डन दोगे तो फिर इमोशन हावी होगा। तो आप ऐसे सोचो कि आप शुरुआती दौर पे जो भी आपका कैपिटल है उसके ऊपर किसी भी प्रकार की आपकी पर्सनल लाइफ, आपके घूमने का, आपके ब्रेड एंड बटर, आपके लोन, कोई बर्डन नहीं होना चाहिए। ओनली ओनली केवल आपको आपको trading से पैसा कमाना है, सीखना है, टाइम देना है। जब आपके पास ये माइंडसेट होगा कि आपने अगर एक लाख कैपिटल लेके आते हो, आपने पाँच हज़ार कमाया, आपके लिए ये मत सोचो उस पैसे को निकाल लें बाहर, उसे रहने दो, उससे फिर और trading करो और trading करो, धीरे धीरे करके एक से डेढ़ साल दो साल जब आप अपने उस कैपिटल को अपने उस अपने अकाउंट पे रोकोगे और कंसिस्टेंट आप trading करते रहोगे, सीखते रहोगे, हर अपनी गलतियों पे सुधार करोगे, और हर अच्छे इन्वेस्टर, हर अच्छे ट्रेडर की जर्नी में ये सारे फेजेस आते हैं और हर किसी फेजेस में वो लोग इन्हीं सब चीज़ों को फॉलो करके सीखते हैं और आगे बढ़ते हैं। कुछ भी डिफरेंट नहीं उनमें, ये beginner में या उनमें से भी एक वो बेसिक्स रूल को फॉलो करते हैं, डिसिप्लिन में काम करते हैं, इसलिए वो सफल हो जाते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you so much.